बच्चों, कैसे हैं आप लोग? चलिए आज हम सप्तम पाठ बकस्य प्रतिकार, बगुले का बदला पढ़ते हैं। एकस्मिन् वने शृगालः बकः च निवसतः स्म। तयोः मित्रता आसीत्। एकदा प्रातः शृगालः बकम् अवदत्, मित्र, श्वः त्वं मया सह भोजनं कुरु। शृगालस्य निमन्त्रणेन बकः प्रसन्नः अभवत्। एक जंगल में एक गीदड़ और एक बगुला निवास करते थे। उन दोनों में दोस्ती थी। एक बार सवेरे गीदड़ ने बगुले को कहा, हे दोस्त, तुम कल मेरे साथ भोजन करना। गीदड़ के न्योते से बगुला प्रसन्न हुआ। अग्रिमे दिने स भोजनाय शृगालस्य निवासम् अगच्छत्। कुटिल स्वभाव शृगालः स्थाल्यां बकाय क्षीरोदनम् अयच्छत्। बकम् अवदत् च, मित्र, अस्मिन् पात्रे आवाम् अधुना सहैव खाद्मः। भोजनकाले बकस्य चञ्चू स्थालितः भोजनग्रहण समर्थः न अभवत्। अतः बकः केवलं क्षीरोदनम् अपश्यत्। शृगालः तु सर्व क्षीरोदनम् अभक्षयत्। अगले दिन वह भोजन के लिए गीदड़ के निवास पर गया। कपटी स्वभाव के गीदड़ ने थाली में बगुले के लिए खीर प्रदान की और बगुले को कहा, दोस्त, इस पात्र में हम दोनों साथ ही खाते हैं। खाते समय बगुले की चोंच थाली से भोजन पाने में समर्थ नहीं होती, अतः बगुला केवल खीर को देखता रहा, किंतु गीदड़ सारी खीर खा गया। शृगालेन वंचिता बका अचिन्तयत्, यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः तथा अहमपि तेन सह व्यवहरिष्यामि। एवं चिन्तयित्वा सा शृगालम् अवदत्, मित्र, त्वम् अपि श्वः सायं मया सह भोजनं करिष्यसि। बकस्य निमन्त्रणेन शृगालः प्रसन्नः अभवत्। यदा शृगालः सायं यदा शृगालः सायं बकस्य निवासे भोजनाय अगच्छत् तदा बकः संकीर्णमुखः कलशे क्षीरोदनम् अयच्छत्। शृगालः च अवदत्, मित्र, आवाम् अस्मिन् पात्रे सहैव भोजनं कुर्वः। बकः कलशात् चञ्च्वा क्षीरोदनम् अखादत्, परन्तु शृगालस्य मुखं कलशे न प्राविशत्, अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम् अखादत्। शृगालः च केवलम् ईर्ष्यया अपश्यत्। शृगालः बकं प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत् बका अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतीकारम् अकरोत्। उक्तमपि आत्मा दुर्व्यवहारस्य फलं भवति दुःखदं तस्मात् सद्व्यवहारवर्ते मानवेन सुखेषुणा। गीदड़ से ठका गया ठगा गया बगुला सोचने लगा, जैसे जैसा व्यवहार इसने मेरे साथ किया है, मैं भी इसके साथ वैसा ही व्यवहार करूँगा। ऐसा सोचकर उसने गीदड़ से कहा, मित्र, तुम भी कल शाम को मेरे साथ भोजन करोगे। बगुले के निमंत्रण से गीदड़ प्रसन्न हो गया। जब गीदड़ शाम को बगुले के निवास पर भोजन के लिए गया, तब बगुले ने तंग मुंह के एक कलश में खीर दी और गीदड़ से बोला, हे मित्र, हम दोनों इस पात्र में साथ ही भोजन करते हैं। बगुला कलश से चोंच के द्वारा खीर खाने लगा, परंतु गीदड़ का मुख कलश में नहीं पहुंचा। इस कारण बगुला सारी खीर खा गया और गीदड़ ईर्ष्यापूर्वक देखता रहा। गीदड़ ने बगुले के साथ जैसा व्यवहार किया था, बगुले ने भी गीदड़ के साथ वैसा ही व्यवहार करके बदला ले लिया। कहा भी गया है, अपने किए गए दुर्व्यवहार का परिणाम दुख देने वाला होता है, अतः सुख चाहने वाले मनुष्य को अच्छा व्यवहार करना चाहिए। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि हम किसी के साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो वो भी हमारे साथ अच्छा व्यवहार करेगा। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए यदि हम सुख की कामना करते हैं, और यदि हम दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करेंगे तो हम खुद भी अच्छे व्यवहार की इच्छा नहीं रख सकते हैं। चलिए इस पाठ के शब्दार्थ पढ़ते हैं। श्रृंगालय, सियार, बका, बगुला, आसीत, था या थी, एकदा, एक बार, सहेव, साथी, चंचु, चोंच, स्थालिता, थाली से, अवदत, बोला, श्व, कल, आने वाला कल, कुरु, करो, अयच्छत, दिया, प्रतिकारम, बदला, अभक्षत, खाया या खाई। प्रश्न नंबर दो, संपूर्ण पाठ का हिंदी अनुवाद करें। आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में संपूर्ण पाठ का हिंदी अनुवाद करना है। बच्चों, आप सभी को पता है कि तेईस तारीख से आप लोगों के यूनिट एग्ज़ाम स्टार्ट हैं, तो आप ध्यान से पढ़िए और अपनी परीक्षा को सफल बनाएं। Best of luck.